हाई अब्रीवन वल्कम बैक टू माई चैनल और बताई दोस्तों कैसे हैं आप सब आयोप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ आज की वीडियो में लिखे आ चुक हूँ अपना ब्लाउज कलेक्शन पाई आज मैं आपको ब्लाउज के बारे में फूल डेटेल दूँगे मैं आपको दिखाऊंगे कि मैंने अपने ब्लाउजे किस तरह से स्टिच करवाए हैं टेल से और मैंने उन्हें किस तरह से सिलने की आइडियाज दिये वें तो आपको इनमे से कुछ अच्छे से डिजाइन भी मिल सकते हैं तो आप मेरी वीडियो में स्टार्ट्रिंट तक बनी रहिएगा वीडियो पसंद आती तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पे नहीं सब्स्राइब करना बिल्कुल मत बूलि और आपको मेरा इनमे से कौन सा ब्लाउज कनेक्ट अच्छा लगा वो भी कॉमें सब्स्राइब बताईएगा तो फ्रें यह जो वीडियो में आपको टू पार्ट में सेयर करूंगी क्योंकि काफी जादा ब्लाउज मेरे पास हैं और मैं आपको एक वीडियो में सारे नहीं दिखा सकती हूं कि इस सब्सक्राइब जो वीडियो बहुत जादा लंबा हो जाएगा तो चलिए वन वाय वन करके मैं आपको अपना ब्लाउज कलेक्शन दिखाती हूं और तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स यह देखे यह रहा मेरा फर्स ब्लाउज का कलेक्शन तो यह देखे कुछ है इस तरह से है और इसके बाद यह रहा मेरा फ्रेंड्स सेकेंड कलेक्शन ब्लाउज का तो मैं आपको वन वन करके जू पार्ट पर अपने सारे ब्लाउज कलेक्शन दिखाऊंग रफस ब्लाउस तो इसमें कुछ इस तरह के यह देखें लगी हुई है तो यह लेस कुछ इस तरह के लगी हुई दोनों अस्तीरों में और फ्रेंड्स मैंने नेस हाफ-ाफ लगवाई हुए क्यूंकि जब हाथ के नीचे से लेस लगती तो यह ब्लाउस जो होता ना खड़ाब होने लगता है इसलिए मैंने लेस इतनी ही लगाई है जितने हमारे हैंड पर दीख सके इसके बाद फ्रेंड्स यह देखे और यह रहा बैक तो बैक में आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से पाइपिंग वाली तो यह देखे पाइपिंग वाली मैंने यह तो फ्रेंड्स यह देखें यह रहा मेरा फर्स्ट ब्लाउस तो यह देखें कुछ इस तरह का है और इस ब्लाउस की जो गहराई है वो फ्रेंड्स आठ या नौ है तो काफी ज्यादा लंबा मैंने कराया था तो देखें फर्स्ट हमारा यह रहा इसके बाद फ्रेंड्स यह द साड़ी थी मेरी इसमें पहले से नेक यह डिया हुआ तो इसमें पहले से हे लूडल सकती थी तो इस तुर्टीर मेरी लिच कोई अधने कोई को बनला शकचा रहा क्यार है यह लेज देखे यहाँ पी पूरा यह लगा हुए इसके ब्लाओज भी खराब होने लगा तो यह जो ब्लाओज यह से स्ट्राल के तरफ से मुझे सिल्के मिला हुआ था तो तब इसी के विज़े से ऐसा और यह देखे यह रहा इसका बैक तो आप देख रहे हैं बैक में भी कितनी ज़्यादा इसमें डिजाइने बनी हुई हैं और इस तरह से लटकन भी लगे हुई हैं तो यह ब्लाउज तो जो है सस्वराल से सिलके मिला हुआ था इसी की वज़े से यह इस तरह का है नहीं तो मैं इसमें कुछ और ना डिजाइन ट्वारे में सुचती इसके बाद फ्रेंडे देखे यह यह ब्लाउज मेरा यह टिये लेंगत पड़ के साड़े का है और यह मुझे मेरा जो ब्लाउज यंदि मुझे बहुत सुन्दर एक में बन जेकरएес वह ब्लस बंके मिला हुए है जैसा यह यह आंगे में ब्लाउज तो यहां तक अस्तीन है और अस्तीनों में कुछ यह इस तरी के डिजाइन है तो यह देखिये कुछ इस तरी का यह डिजाइन बना हुआ है और फ्रेंड्स यह जुन्या का आप देख रहे हैं यह काफी छुट्ट था तो मैंने ऊपर से कुछ कपड़ा छुड़वाया था ताकि यह हमारी कंदी पे आस चाते और ब्लावस हमारा थोड़ा दीप कर लेकर रह सके तो यह देखिये अगर इससे ज़्यादा डीप एकाइए होने के द्वाधिये से थोड़ा आउट लगता तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा सा चुड़ाया था और नंबर का 0 Kelam ब्लॉच में एस तरीके रखाई थी साथ साथ में एदेखें इस तरीके इसमे लटकन लगवाई हूई हैं तो यह लटकन में खुद ही लगाई हूई है तो यह देखें और फ्रेंड्स और अलि टू डेस में मुझे शिलके मिला वा था क्योंकि इसwife कीश्टर मेरी चीफ से अर तो मैंने इसको प्लेन इसले कराया है ताकि जब माना है तब हम पहन सको में और यह देखिए इतनी इंच की मैंने स्लेट लगाई हुए तो जैसा बैक है वैसा ही फ्रॉंट है तो दोनों के मैंने सिंपल रखाया हुआ है तो यह ब्लॉज जो है ना मुझे बहुत जड़ा तो इसलाइं आ lawn ने किचे बन ओवाई हुए तो यह मैंने और प्लावर्ब बने और इन में इस टोन लगा हुआ है खिए ऑट जहें तो फेl pumped को में आल तो निग कपड़े में बैक के डिजाइन पहले से बनी हुई थी तो एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं बनवा सकते थे तो इसी विज़े से मैंने यह सिंपल ब्लॉज कराया है और साथ मैंने ऊपर से कपड़ा और छुवाया था था कि जो ब्लॉज की जो गला है वो थोड़ा देपा सके इस इसके साथ ही साथ मैंने देख्या इसमें लटकन कुछ है इस तरह के लगायए हुई है तो मैंने जितने भी बलॉजे सब में लटकन हर अलग ही अलग लगवाय इसके बाद फ्रेंड्स यह देखे यह रहा मेरा पिंक कलर का ब्लाउज है तो फॉन्ट हमेरा हमेशा में छोटा ही रखती हूँ तो कुछ यह इस तरह का है और यह देखे प्लेन इसमें पाइपिंग गला में डिजाइन रखाई हुई है तो फ्रेंड्स आप में यह अगर इससे जादा मैं डीप करती है या बैक का हुक वाला बनाती तो यह सारा डिजाइन जा सकता था इसी के वज़े से मैंने सिंपल प्लेन कराया है और इस तरह के मैंने इस में देखे लटकन लगाई गी है इसलिए तिसके बद फ्रेंड्स यह दीखें यह मेरे प्लक लिगवरीद यह पंशे लकते हैं डू है कुछ यह जड़ा की लोड़ेश समुझाए है उग होगाई वह आ चिपकाई हुए थे तो सिल के बहस इस्टोर ने दिया था लेकिन इसमें मैंने वर्क खुदी करा हुआ है और यह देखिए कुछ इस तरी का यह हमारा जो है यह फ्रॉंट है और यह देखिए यह रहा बैक तो काफी ज़दा डीप बैक मैंने बनवाया हुआ था और यह देख क्युक्या है यह यह देखिए यह पूरा ब्लाउज मेरा हाईवी ब्लाउज है और अब तक मैंने इस ब्लाउज को कब एक बार भी नहीं पहेना हुआ है कभ़ि मौकाई नहिं लगा कि मैं इस ब्लाउज को पहन सक readiness culminato कि साधी पार्टी मैं क्योंकि जब भी साधी party होती तो मैं अक्सरा बलरामपुर में रह जाती हूँ तो मैं नहीं पहन पाती हो फिर जब कभी अगर कोई साधी party होती भी है तो दूसरा साडी पहन लो तो नहीं इतना याग रहता तो यह जो ब्लॉज मुझे ऐसे ही बना बनाया साड़ी में मिला हुआ था यानि मैंने जो साड़ी खरीदी हुए थी उस पे मुझे दो ब्लॉज मिलेती एक पहला सा इस किस ब्लॉज मिलाता जिसमें मैंने अपने हाथों से खुद हिसी की अस्ती में के अस्तिन से कुदी और यह यहां से सारा लुई अपने आदूंसे खुद हिसी की हुगा है लिया है weह दिखना ली बढ़कत के दीखें hele इसके बड़ फ्रेंग्स ये देख्येए मेरी सारी लगती है। इसे लचे सारी मेरी साज़ी पर जेए इस तरवे में कुछ इसथियो की लगवामी हूई है। और इतने इतनी ब्लाउज लगाने से यह होता है जो हमारा हैंड होता है ना तो नीचे से कपड़ा ब्लाउज करने खराब होता है और बैक में देखे मैंने कुछ इस तरह से लेस लगवाई हुए और यह लटकन की साथ में इस पूरी की साथ में ने कुछ इस तरह की लटकन लगवाई हुए है तो यह सीमपल सीर शवर बलॉज भी कभी जो मेंगी साडियां होते हैं hopefully, आप अच्छा लगता है सो फ्रेंड्स यह रहा मेरा ब्लाउज कलेक्शन का पार्ट फर्स्ट और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हूँ और इन में से आपको मेरा कौन से ब्लाउज सबसेर अच्छा लगा है तो कॉमेंट सेक्षों में जो भी बताईएगा फ्रेंड्स मिलते हैं इसके नेक्स पार्ट में जब तक के लिए बाई बाई दोस्तों